गुड मॉर्निंग व्यूअर्स, आज के वीडियो में हम लोग देखेंगे फोमो मतलब फियर ऑफ मिसिंग आउट क्या होता है। market तो बढ़ गया, अभी पोर्टफोलियो कब बढ़ेगा, ये सबके मन में सवाल होता है, तो उसके बारे में हम लोग बात करेंगे। इंपैक्ट ऑफ डॉलर वो हम लोग देखेंगे। गैन फैन, गैन फैन तो सब लोग ड्रॉ करते हैं, लेकिन उसकी साइंटिफिक मेथड क्या है, प्रॉपरली उसे कैसे ड्रॉ करना है, वो हम लोग निफ्टी के ऊपर देखेंगे। और टेक्निकल व्यू market का कमिंग वीक के लिए क्या होगा वो हम लोग बात करेंगे। सबसे पहले फोमो मतलब फियर ऑफ मिसिंग आउट, ये क्या है? देखिए, जब market 15,200 हुआ था तो किसी की हिम्मत नहीं हो रही थी market में बाइंग करने की, क्योंकि उस वक्त सबको लग रहा था कि ये 15,200 के बदले 14,000 हो जाएगा, 13,000 हो जाएगा, 12,000 हो जाएगा, और हर कोई डर के मारे market में इन्वेस्टमेंट करने के लिए तैयार नहीं था, वेट कर रहा था कि रुकते हैं, कहां पर बॉटम होगा, कहां से घूमेगा, फिर हम लोग लेंगे। अब ये चीज 16 जून की है, उसके बाद में जो market बढ़ा है और आज market हम लोग 15,200 से लेके 16,700 तक, मतलब 1500 पॉइंट की रैली देख चुके हैं। इस बीच में लोगों ने इन्वेस्टमेंट की नहीं है, ऐसे भी कुछ लोग हैं, और कुछ लोगों ने इन्वेस्टमेंट की है। जिन लोगों ने नहीं की है, अब उनका माइंडसेट क्या कह रहा है, अब वो लोग 1500 पॉइंट बढ़ने के बाद में उन्हें ऐसा लगता है कि अरे यार हमारा तो मिस आउट हो गया, हम लोगों ने वहां पर लेना चाहिए था, हम लोगों ने 12,000 की राह नहीं देखनी चाहिए थी। अब उनके मन में वो डर है कि अब मैं क्या करूं, ये तो रैली मेरी मिस आउट हो गई, यहां पर मैं एंट्री करूं और यहां से गिर गया तो क्या होगा, या और बढ़ गया तो मैं तो पूरा रह जाऊंगा। तो ये सिचुएशन आप याद कीजिए, कोविड के फॉल के बाद में ऐसा ही हुआ था कई लोगों के साथ में। Fear out, fear of missing out जो है, ये सबसे गंदी चीज है market में। इंसान को पैसा बनाने से अगर रोकने वाली कोई चीज होती है ना, तो ये चीज है। हमें क्या करना चाहिए, देखिए market में लोग कंफ्यूज कहां पर हो जाते हैं, market का बॉटम और स्टॉक का बॉटम ये दो अलग-अलग चीज है, दोनों को हम लोग एक करते हैं। market का बॉटम कब आएगा, कब घूमेगा, उससे हमें कुछ लेना देना नहीं है। हम लोग स्टॉक परचेस करते हैं, हमें इंडिविजुअल स्टॉक का बॉटम देखना चाहिए और वहां पर परचेस करनी चाहिए, ना कि market के बॉटम होने की राह देखनी चाहिए। जो लोग वो राह देखते बैठते वो वहीं पर रह जाते और इन्वेस्टमेंट नहीं कर जाते। ज्यादा से ज्यादा क्या होता है, अगर हम लोगों ने कोई स्टॉक लिया भी तो वो 15-20 टका 25 टका नीचे जाएगा। लेकिन अगर आपके पास कोई सही ढंग की सिस्टम है, जैसे मेरे पास एटीटीआई है, तो वो स्टॉक नीचे जाने के बाद में उसकी रिकवरी अच्छी तरह से होती है, क्योंकि वो कई पैरामीटर पे टेस्ट किया हुआ स्टॉक होता है। समय जाता है लेकिन LOSS नहीं होता है। जैसे market रिकवर हो जाता है तो बाकी लोगों के साथ ये स्टॉक भी रिकवर होते हैं। ऑन द कॉन्ट्री सिस्टम के मेरे स्टॉक थोड़ा जल्दी रिकवर करते हैं।
तो ये जो होता है, हमें ये चीज को अवॉइड करनी है। तो आपको क्या करना है, जब भी मार्केट में पैनिक आता है तो वहां पर आपको इन्वेस्टमेंट करते रहना चाहिए। सिस्टमेटिक इन्वेस्टमेंट ये आपको करते रहना चाहिए, न कि बॉटम की राह देखनी चाहिए। ऐसे कई इंसिडेंट्स आगे भी आएंगे, मार्केट गिरेगा, फिर आप राह देखेंगे और गिरने की और आप नहीं ले पाओगे। तो ऐसा मत कीजिए, मार्केट में इन्वेस्टमेंट कीजिए। मार्केट बार-बार मौका नहीं देता है, आपको कहीं तो कूदना पड़ता है। हो सकता है एक बार एक्सीडेंट आपका हो जाए, लेकिन वो हमेशा के लिए नहीं रहता, वहां से मार्केट आपको रिकवर करके देता है। अब बात करते हैं कि हमारा पोर्टफोलियो कब राइज हो जाएगा। मार्केट तो बढ़ा 1500 पॉइंट, लेकिन हमारा पोर्टफोलियो क्यों नहीं बढ़ रहा है? तो देखिए, आपका पोर्टफोलियो अगर 25-30 टक्का नीचे है तो आप लकी हो, बहुत अच्छा है आपका पोर्टफोलियो, ऐसा समझिए, क्योंकि मार्केट में जो फॉल के बाद में स्टॉक की वैल्यूएशन गिरी है वो 94% तक गिरी हुई है। कई कई स्टॉक जो है 94, 92, 80 इस तरह से गिरे है। इसका मैं आपको और डिटेल बताता हूँ। ऐसे कई स्टॉक है कि जो इस तरह से गिरे हुए हैं, तो वो हम लोग आज डिटेल में देख लेते हैं कि ऐसे कौन से कौन से स्टॉक है। तो देखिए, यहाँ पर मैं आपको लिस्ट बताता हूँ। कई स्टॉक है ऐसे कि जो यहाँ पर 80% तक गिरे हुए, 94 है, 90 है, 80 है, 70 है। ये लिस्ट अगर आप देखोगे तो ये बहुत बड़ी लिस्ट है। तो इस लिस्ट पर से आपको क्या समझना चाहिए कि अगर मैं रुका हूं, अगर मेरा पोर्टफोलियो 25-30 टक्का नीचे है तो मैं विनर हूं, मेरा पोर्टफोलियो कुछ भी नहीं घटा है, ऐसा आपको समझना चाहिए। क्योंकि मार्केट में जिस तरह से पोर्टफोलियो घटे लोगों के, उस हिसाब से अगर आप 25-30 टक्का पे हो तो डरने की जरूरत नहीं है। ये बताने की मेरी यहाँ पर कोशिश थी। अब कवर कब होंगे? देखिए, आप अगर 25-30 टका घटे हुए, समझो आप 30 या 40 टका के बीच में आपका पोर्टफोलियो घटा हुआ है, इसका मतलब उसे रिकवर करने के लिए कम से कम उस स्टॉक के प्राइस में 66%, मतलब 40 टू 60% की राइज आनी चाहिए। 30 टका घटा है तो 40 टका और 40 टका घटा तो 66% आपको स्टॉक की प्राइस जब कवर हो जाएगी तो आपका पोर्टफोलियो प्रॉफिट में, कॉस्ट में आ जाएगा, उसके बाद में प्रॉफिट होगा। मतलब मोटा-मोटा अगर फिगर, फिगर हम लोग देखेंगे, अगर 50 टका कोई स्टॉक नीचे है तो उसे रिकवर करने के लिए 100% ऊपर जाना जरूरी होता है। लेकिन लकीली हमारे एटीडीआई के जो स्टॉक है वो 25 से 30 टक्का ही नीचे है, मतलब हमें 40 टका अगर कवर हो जाता है तो हमारी कॉस्ट आ जाएगी। और मेरा ऐसा मानना है कि आने वाले 4 से 6 महीने में ना सिर्फ हमारी कॉस्ट रिकवर हो जाएगी, उसके ऊपर का इंटरेस्ट, उसका ऊपर का प्रॉफिट, ये सब हमें देके हमारा मार्च एंडिंग का कैपिटल गेन रिपोर्ट फिर से अच्छा आ जाएगा। तो ये जो है तुरंत 10 टक्का निफ्टी कवर हो जाता है तो हमारा पोर्टफोलियो क्यों नहीं प्रॉफिट में आता है? तो ये सवाल कई लोगों ने कोविड के समय में भी पूछा था। तो ऐसा होता नहीं है, उसे टाइम आता है, उसके बाद में स्टॉक कैसे परफॉर्म करते ये सबने देखा हुआ है। तो थोड़ा सा समय देना आपको देना यहाँ पर बहुत जरूरी है। बहुत जल्दबाजी में हम लोग ऐसा कुछ भी आपको रिटर्न नहीं दे सकते, क्योंकि market में फॉल बहुत लंबे समय से चला हुआ है, कम से कम नौ महीने तक market नीचे था, तो इसे कवर होने में थोड़ा टाइम लगेगा। अभी जस्ट एक महीना ही हुआ है, हो जाएगा वो भी कवर। दूसरा अभी टॉपिक जो है हमारा इम्पैक्ट ऑफ डॉलर। यूजुअली हम लोग देखते हैं कि डॉलर का करेंसी पे जो इम्पैक्ट हुआ है सब जगह पर हुआ है। वर्ल्ड में ऐसी एक भी करेंसी नहीं है सिर्फ रशिया की करेंसी छोड़ के सब करेंसी के ऊपर डॉलर का स्ट्रांग होने का इम्पैक्ट हुआ है। रुपी पे सेवन परसेंट का है, एन पे, पाउंड पे, यूरो और क्रोन पे दस दस टक्के का इम्पैक्ट हुआ है। तो ये सिर्फ हमारे बारे में नहीं हुआ, ये सब जगह पर हुआ है। अब इसका इम्पैक्ट क्या होता है, जो एक्सपोर्ट करते हैं उनके लिए पॉजिटिव हो सकता है। ये हमें क्या बताया जाता है कि अगर रुपी वीक होता है और डॉलर स्ट्रांग हो जाता है तो इसका इम्पैक्ट IT को बहुत ज्यादा प्रॉफिट हो सकता है। मतलब वन परसेंट रुपी डिप्रेसिएट हो गया तो 25 बेसिस पॉइंट का प्रॉफिट IT company का बढ़ता है, ऐसा न्यूमोरा का कहना है। लेकिन हकीकत ऐसी है क्या, वो मैं आज आपको बताने के लिए ये स्लाइड बता रहा हूं। देखिए, जैसे हमने देखा कि डॉलर स्ट्रांग हो रहा है, रुपी वीक हो रहा है, तो डेफिनेटली अगर न्यूमोरा का माने तो IT sector के स्टॉक बहुत जोरदार प्रॉफिट कमाने चाहिए और उनके भाव भी स्टॉक के टॉप पे होने चाहिए। हकीकत क्या है वो अगले स्लाइड में आपको पता चलेगी। देखिए, डॉलर स्ट्रांग हुआ है, लेकिन निफ्टी का जो IT का इंडेक्स है वो ऑल टाइम लो पर है। कई स्टॉक 40% 50% गिरे हैं। अगर डॉलर का स्ट्रांग होना इनका प्रॉफिटेबिलिटी बढ़ा देता है तो इनके स्टॉक क्यों घट रहे हैं? तो यहां पर यह बताने की मैं कोशिश कर रहा हूं कि ये जो न्यूज हम लोग पढ़ते हैं इसे आप आपको थोड़ा सा करेक्शन करना पड़ेगा। एक्सपोर्ट ओरिएंटेड यूनिट के बारे में भी ऐसा कहा जाता है कि जिनका एक्सपोर्ट है उनको डॉलर स्ट्रांग होने से बहुत ज्यादा बेनिफिट होता है या IT company को बेनिफिट होता है, लेकिन अभी हकीकत ऐसी नहीं है। जब भी कोई IT company या एक्सपोर्ट यूनिट को ऑर्डर मिलती है तो उस वक्त वो लोग करेंसी को हैच कर लेते हैं, तो करेंसी में जो वोलेटिलिटी है उसका इंपैक्ट उनके एग्जीक्यूशन पे ना आ जाए, डिलीवरी पे ना आ जाए, क्योंकि उनका मेन बिजनेस जो रहता है वो कोई जो प्रोडक्ट और सर्विस वो क्रिएट करते हैं उसको डिलीवर करना ये और उसके अगेंस्ट प्रॉफिट कमाना वो उनका बिजनेस होता है, ना कि करेंसी की वोलेटिलिटी पे प्रॉफिट कमाना वो उनका बिजनेस होता है। तो वो यूजुअली हैच कर लेते हैं। जैसे कोई IT company है, जैसे कॉन्ट्रैक्ट होता है, पेमेंट का शेड्यूल उनके पास आता है, वो उस वक्त के लिए करेंसी को हैच कर देते। तो ये वोलेटिलिटी का बेनिफिट होता नहीं है, ये मैंने यहां पर कहने की कोशिश की हुई है। दूसरा, एक इनके एग्रीमेंट में ऐसे कई कंपनी के क्लॉज भी रहता है कि अगर एबनॉर्मल वोलेटिलिटी हो जाती है किसी भी करेंसी में, ऊपर की तरफ या नीचे की तरफ, तो वो, वो लोग उनकी जो टर्म्स है उसे रीनिगोशिएट करते, रिकंसिलेट करते हैं और जो उस वक्त का रेट है उसको मैच कर लेते हैं। तो या तो उनके एग्रीमेंट में ऐसे कुछ क्लॉज होते हैं या तो वो कई कंपनियाँ हैच कर लेती है। तो ये जो आपको बताया जाता है कि डॉलर की वजह से ऐसे ऐसे सेक्टर को बेनिफिट होगा, तो ये आप दिमाग में से निकाल डालिए। अब ये डॉलर रुकेगा कब, कहाँ तक इसमें ऊपर की तरफ चाल है? तो देखिए 108 109 का इसने टॉप बनाया, ऐसा मुझे लग रहा है ये चार्ट देख के। ये चार्ट 20 तारीख का यूएस डॉलर इंडेक्स। यहाँ पर ऐसे कुछ फॉर्मेशन हुए जो बेरिश फॉर्मेशन है, मतलब ये बताते हैं कि यहाँ से इसे नीचे आना चाहिए और हकीकत में ऐसा हुआ। 109 से हम लोग 106 का फॉल देख चुके हैं और आगे भी हमें ऐसा लगता है कि 104 या 100 तक ये नीचे आ सकता है। यहाँ पर इसने एक बार के लिए टॉप बना लिया है, ऐसा मुझे लगता है। और एक मैं आपको चार्ट बताता हूँ जिससे और ये कंफर्म हो जाएगा। ये डॉलर का रुपी चार्ट है और ये वीकली चार्ट है। यहाँ पर ये जो कैंडल है ये आप देख सकते हो कि यहाँ पर ये बढ़ा था और वहाँ से सेलिंग प्रेशर आया और नीचे गया और क्लोज होते होते ये बीच में आके क्लोज हो गया। एक दोजी फॉर्म हुआ है, लॉन्ग लेग दोजी है, रिवर्सल कैंडल है। यूजुअली ऐसी कैंडल अगर टॉप पे फॉर्म होती है तो वहाँ से वो जो इंडेक्स हो, स्टॉक हो, करेंसी हो, उसमें ये करेक्शन देता है। तो आने वाले समय में हमें पता चलेगा, जो हम लोगों ने 80 का 80, 81, 90 का हाई देखा है, वहाँ से अब ये धीरे-धीरे हमें नीचे आते वक्त दिखाई देगी। ज्ञान फैन, कई लोगों को ये बहुत ही अच्छा टूल है, ये मालूम है, लेकिन इसे ड्रॉ कैसे किया जाता है इसका आइडिया नहीं है। तो आज हम लोग देखेंगे कि ज्ञान फैन को कैसे ड्रॉ किया जाता है। ये निफ्टी का चार्ट है और ये इन्वेस्टिंग डॉट कॉम साइट है जहाँ पर मैं आपको बताऊँगा कि इसे कैसे ड्रॉ किया जाता है। तो सबसे पहले हम लोग हॉरिजॉन्टल लाइन देंगे। जो कोविड का फॉल था उसके लो पर मैं एक हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ करता हूँ। दूसरी लाइन में जो टॉप हुआ था वहाँ पर एक हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ करता हूँ। ध्यान से देखिए, आपको ये साइंटिफिकली कैसे ड्रॉ करना है ये मैं बता रहा हूँ सिर्फ आपको। उसके बाद में एक वर्टिकल लाइन जो बॉटम मैंने देखा था वहाँ से एक वर्टिकल लाइन, तो मेरे पास ये दो पॉइंट मिलते हैं जहाँ पर मैं एंगल फिट करूँगा और वो एंगल जो मैं रखूँगा वो 45 डिग्री का रखूँगा। आपको हमेशा ध्यान में रखिए, जब भी आप ज्ञान फैन ड्रॉ करते हो तो वो 45 डिग्री पे होना चाहिए, तभी वो आपको सही सपोर्ट रेजिस्टेंस देगा। अगर वो उसका एंगल अगर गलत है तो आपको सही रेंज नहीं मिलेगी। अब मेरे पास ये एंगल भी हो गए और हॉरिजॉन्टल वर्टिकल लाइन भी हो गए, तो अब मैं ज्ञान फैन ड्रॉ करता हूँ। यहाँ पर मुझे उसे प्लेस करना है और वन ऑफ वन इसका जो रहता है उसे 45 डिग्री को मैच करना है।
ये मैंने गैन फैन लिया, यहाँ पर इसको मैच किया और ये जो वन ऑफ वन है इसको मैं 45 डिग्री पे मैच किया। यहाँ पर वन ऑफ वन है और ये 45 डिग्री। और एक मैं गैन फैन लेता हूँ, नीचे से ड्रॉ करूंगा, इसे भी मैं यहाँ पर एग्जैक्टली 45 डिग्री और इसका भी वन ऑफ वन इसको मैच कर देता हूँ 45 डिग्री को। तो अब मेरे पास यहाँ पर देखिए, आप देख सकते हो निफ्टी का चार्ट है, एग्जैक्टली हमने यहाँ पर सपोर्ट लिया है और यहाँ से अभी हम लोग ऊपर की तरफ जा रहे हैं। ये जो ग्रोथ बता रहा है ये 18,000 19,000 की तरफ जा रहे हैं, वहां पर इसको अभी रेजिस्टेंस आ सकता है। इसका मतलब ऐसा नहीं कि ये वन वे 18-19 हजार तक जाएगा, इसके बीच बीच में कई करेक्शंस हम लोग देखेंगे, स्ट्रेट लाइन में कभी कोई चीज बढ़ती नहीं है। अब ये आपको ड्रॉ करने का मैंने सही तरीका बताया, इसको हम लोग और वेरीफाई करेंगे कि क्या हमने सही ड्रा, ड्रॉ किया है क्या। और एक हॉरिजॉन्टल लाइन मैं निकालूंगा और उसे मैं मैच करके देखूंगा कि वो एग्जैक्टली हमारा रिट्रेसमेंट जो है वो फिबोनाची रिट्रेसमेंट एक मैं यहाँ पर ड्रॉ करूंगा और उस हॉरिजॉन्टल लाइन को एग्जैक्टली 50 पॉइंट पे आता है क्या वो मैं चेक करूंगा। अगर वो आ जाता है तो समझ लेना कि हमने ये एग्जैक्ट लेवल्स निकाल लिए हैं। यहाँ पर देखिए 50% वो एग्जैक्टली पास होती है इसके सेंटर लाइन के, दोनों जो नीचे का और ऊपर का फैन है उसको ये आप देख सकते हो एग्जैक्टली उसके सेंटर से ये पास हो रहा है। तो हमारी ये लाइंस हमने जो फैन जो ड्रॉ किया है वो करेक्ट है, इसका ये यहाँ पर सपोर्ट लिया है और यहाँ से ये ऊपर जा रहा है। गैन फैन की खासियत क्या है, यूजुअली सपोर्ट रेजिस्टेंस हॉरिजॉन्टल रहते हैं, हॉरिजॉन्टल लाइन में सपोर्ट ले, लेकिन जब मार्केट में कोई भी स्टॉक चलता है तो वो एंगुलर मूवमेंट रहती है। देखिए यहाँ पर एंगल से ऊपर गया, एंगल से नीचे आ गया। तो गैन फैन भी आपको क्या करता है कि ये यहाँ पर सपोर्ट दिया था, इसका सपोर्ट आगे ऊपर ऊपर का बढ़ते जाता है, तो वो ज्यादा क्लियर आइडिया देता है आपको, एग्जैक्ट लोकेशन आपको पता चलती है कि वो कहाँ पर है। तो इस तरह से आपको ये गैन फैन ड्रॉ करना है जो मैंने आपको अभी निफ्टी के ऊपर बताया है। चलिए अभी हम लोग हमारे आगे का देखते हैं कि गैन फैन तो आपको मैंने बता दिया कैसे ड्रॉ करते हैं। अब हम लोग देखते हैं कि मार्केट का आने वाले वीक में व्यू क्या है मेरा। अगर आपने देखा होगा 16 जून के बाद में पर्टिकुलरली इंडिया विक्स जो है वो बहुत ही नीचे आया है, जिसकी लेवल 24, 25, 28 रहती थी वो सीधा 20 के अंदर आ गया है। यूजुअली इंडिया विक्स की फिगर अगर 30 से ऊपर रहती है तो वो अनसर्टनिटी, रिस्क और इन्वेस्टर फियर बताता है। अगर इंडिया विक्स 20 के नीचे आता है तो वो मोर स्टेबल, लेस स्ट्रेसफुल रहता है। मतलब तेरह से उन्नीस, तेरह से उन्नीस के बीच की जो रेंज है वो नॉर्मल मानी जाती है। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि जैसे इंडिया विक्स डिक्रीज होता है तो लोग जो पुट राइटर जो रहते हैं उनका डिमांड कम रहता है, वो पुट राइटिंग कम करते हैं, तो इंडिया विक्स कम, वोलेटिलिटी कम हो जाती है और यूजुअली ये थर्टी डेज की फिगर रहती है। तो हमने क्या देखा, मैं आपको ये चार्ट पे बताता हूँ। देखिए 16 तारीख, 16 जून के बाद में इंडिया विक्स में जैसे ये डॉलर ने बनाया था ना लॉन्ग लेग, वैसे इसने बनाया और उसके बाद में सीधा नीचे आया। तो डॉलर के बारे में भी मैंने यही आपको बताया कि ऐसा हो सकता है डॉलर के बारे में। तो ये इंडिया विक्स जैसे नीचे आया 16 तारीख, उसके बाद में निफ्टी बढ़ रहा था, ये दोनों अपोजिट डायरेक्शन में जाते। लेकिन अब क्या होने वाला है, 16 तारीख तो चली गई, अभी यहाँ पर जो दिख रहा है ये एक सपोर्ट जोन है इसका, इंडिया विक्स का। यहाँ आने के बाद में ये ऊपर जाता है, यहाँ पर भी देखिए सपोर्ट लिया, उसके बाद में ऊपर चला गया, अब यहाँ पर इस सपोर्ट पे आया हुआ है। तो यहाँ पर अगर ये सपोर्ट लेके ऊपर जाता है, इंडिया विक्स अगर ऊपर जाता है, तो इसका मतलब निफ्टी नीचे आ सकता है। तो क्या ये निफ्टी के चार्ट में हमें दिखता है, वो भी हम लोग देखते हैं। देखिए निफ्टी का ये मेरा फोर स्ट्रोक इंजन का चार्ट है, मतलब चार टाइम फ्रेम है, क्वार्टरली, डेली, वीकली और इंट्राडे। अब इंट्राडे पे तो सेल सिग्नल आ चुका है। अगर यहाँ से ये ऊपर जाता है तो उसको रेजिस्टेंस कहाँ है, सोलह नौ सौ निन्यानवे पे इसको रेजिस्टेंस है, सत्रह हजार पे इसका रेजिस्टेंस है। और वहाँ से अगर नीचे आता है तो इसका पहला सपोर्ट है सोलह हजार छह सौ तीस का, और उससे नीचे जाता है तो सोलह हजार दो सौ सत्तर का सपोर्ट है। तो ये जो है, अब यहाँ पर अगर सेल सिग्नल इसका कंफर्म है तो हो सकता है ये थोड़ी करेक्शन दे सकता है। ऐसा दूसरा वीकली चार्ट पे भी क्या होता है, सोलह हजार पाँच सौ से लेके सोलह हजार सात सौ का ये यहाँ पर एक सप्लाई जोन है। तो ये यहाँ पर अभी इसको हेडरूम नहीं है, ये रेजिस्टेंस को टच कर चुका है। हम लोगों ने क्लोज जो देखा है 16,710 का देखा है और यहाँ पर टॉप है सोलह हजार सात सौ तिरानवे का, तो ऑलमोस्ट इसने यहाँ पर टॉप बना दिया है। ये वीकली चार्ट है। डेली पे क्या कह रहा है, डेली पे भी सेम कह रहा है कि ये ऑलमोस्ट अपने हेडरूम को टच कर रहा है, लेकिन हो सकता है कि कई बड़े कंपनी के रिजल्ट्स है तो उस वजह से एक शार्प बाउंस हम लोग देखे तो इसे क्रॉस कर दे, सोलह सात सौ तिरानवे को क्रॉस करके सोलह आठ सौ, सोलह नौ सौ, इसका सोलह नौ सौ का इसका ये ज्ञान लेवल है जहाँ पर इसको बहुत बड़ा रेजिस्टेंस है। या तो ये यहाँ पर ही रेजिस्टेंस लेके नीचे आ सकता है या यहाँ से थोड़ा बाउंस लेके ऊपर जा सकता है। अभी ये एक दो दिन का मैटर है कि इसे यहाँ से घूमना है या यहीं से मंडे घूमना है। अब इसका अपसाइड जो है वो थोड़े समय के लिए हमें भूल जाना चाहिए। मार्केट में 1500 पॉइंट का रैली देखने के बाद में नेचुरली उसमें से 500 से 700 पॉइंट का करेक्शन हमें देखने के लिए मिल सकता है। मतलब अगर हम लोग 15,800 से गिरे, 16,800 से गिरे, तो ये कम से कम 16,200 तक नीचे आ सकता है, जो हमारी यहाँ की लेवल है। तो ये हमें पकड़ के चलना चाहिए। अपसाइड अब निफ्टी में कम दिख रही है, पॉसिबिलिटी इसकी रिट्रेसमेंट की, मतलब नीचे आने की मुझे ज्यादा लग रही है। इसका मतलब ये जरूरी नहीं है कि सारे स्टॉक नीचे आ जाए। इंडेक्स और स्टॉक को आप कृपा करके मिक्स मत कीजिए। दूसरा, ये मैं कह रहा हूं कि ये नीचे आएगा तो मंडे जो इंट्राडे प्लेयर है, जो पुट कॉल का करते, तो मेहरबानी करके मेरे इस व्यू पर कोई भी पोजीशन मत लीजिए, क्योंकि मेरे व्यू ये लॉन्ग टर्म के रहते हैं। पूरे वीक में ये ऐसी घटना घटने की संभावना होती है। जरूरी नहीं कि वो मंडे हो जाए, ट्यूसडे हो जाए, वो कभी भी हो सकती है। लेकिन यहाँ पर अब अपसाइड के लिए स्कोप कम है और डाउन साइड का जो मतलब रिस्क रिवॉर्ड रेशियो जो है वो अब मुझे ऐसा लगता है कि नीचे की तरफ थोड़ा सा ज्यादा लगता है। बैंक में क्या लगता है वो भी देख लेते हैं, लेकिन उसके पहले निफ्टी का इंट्राडे चार्ट में क्या फॉर्मेशन है वो भी हम लोग देखते हैं। यहाँ पर इसने गैप फॉर्म किया सोलह तीन सौ से लेके सोलह तीन सौ पचास से लेके सोलह पांच सौ तक। अब इसे ये गैप फिल करना होगा। यहाँ पर और एक कंफ्यूजन है कि सारे गैप कवर होते, ऐसा जरूरी नहीं है। अगर आप साढ़े बारह हजार के नीचे की निफ्टी की गैप देखोगे तो अब तक फिलअप नहीं हो चुकी है। जो कोविड के बाद का जो राइज आया था साढ़े सात हजार से लेके साढ़े बारह हजार के बीच में कई ऐसे गैप है जो आज तक कवर नहीं हुए। तो ऐसा कोई रूल नहीं है कि सारे गैप कवर होने ही चाहिए, लेकिन जो नजदीक के गैप रहते हैं और जहां पर पुल बैक आने की पॉसिबिलिटी है तो वहां पर हम लोग देखते हैं कि ये एक रेजिस्टेंस जोन है। अगर ये टूटता है, अभी जहां पर क्लोज हुआ है हम लोग सोलह सात सौ से, तो ये सोलह छह सौ, सोलह पाँच सौ, सोलह तीन सौ ऐसी इसकी रेंज आने की संभावना है। यहाँ पर ये सपोर्ट का काम करेगा। तो ये जो है यहाँ पर मुझे ऐसा लगता है मोटा-मोटा हम लोग इस रेंज में आने की पॉसिबिलिटी आने वाले आठ से दस दिन में मुझे लगता है कि यहाँ पर एक बार ये आएगा और फिर यहाँ से फिर वो अपनी आगे की जर्नी स्टार्ट करेगा। तो ये गैप का देखने के बाद मुझे वो और भी कंफर्म लगता है। बैंक में क्या हुआ है, बैंक में देखिए ये रेजिस्टेंस इसने तोड़ दिया है, बहुत ही अच्छी ग्रीन कैंडल करके इसने क्रॉस कर दिया है, लेकिन इंट्राडे पे सेल सिग्नल आया है। अब ऊपर के लिए क्या है, thirty seven thousand one hundred and forty है।
ये रेजिस्टेंस का काम करेगा। और सपोर्ट का काम कौन करेगा? 36,300, मतलब 36,140 रेजिस्टेंस है, 36,300 सपोर्ट है, 36, 35,500 अगला सपोर्ट है। तो इस तरह से अब अगर इंट्राडे में देखा जाए तो यहाँ पर एक करेक्शन, करेक्शन मतलब ये थोड़ा सा रिट्रेसमेंट हो सकता है इसका। यहाँ पर हेडरूम इसने रखी नहीं है। अगर हम लोग डेली में देखेंगे तो यहाँ पर भी 36,900 मतलब 37,000 का इसका रेंज है। अगर वो क्रॉस करता है तो 38,000 का रेंज है। बैंक निफ्टी में थोड़ा सा स्ट्रेंथ मुझे दिखा दे रहा है, जैसे हम लोगों ने निफ्टी में देखा कि वीकनेस ज्यादा लग रहा है यहाँ पर, क्योंकि इसने हर्डल एक क्रॉस किया हुआ है, तो ये हो सकता है ऊपर जाके कोई ऐसी कैंडल बनाए जो मुझे रिवर्सल का साइन दे। यहाँ पर ये कैंडल अभी रिवर्सल का साइन नहीं बता रही है, तो निफ्टी और बैंक निफ्टी में निफ्टी वीक लग रहा है, बैंक निफ्टी थोड़ा सा कंपैरेटिवली स्ट्रांग लग रहा है। यहाँ पर हम लोग कोई भी बाइंग सेलिंग रिकमेंडेशन नहीं देते, सिर्फ एजुकेशनल पर्पज से मैंने ये वीडियो बनाया। Thank you for watching my this video. अगर आपको वीडियो पसंद आया तो इसे जरूर लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। Thank you once again.